तो कल इसके शो सुहागन में आएगा दस साल का लीप और लीप के बार जहां बिंदिया हमें as an agriculturalist दिखाई देंगी वहीं पायल जो है college में, university में वो पढ़ रही है और जहां बिंदिया जो है responsibilities लेती हैं, बहुत ही जिम्मेदार है वहीं पायल जो है बहुत ही शर्मिंदगी महसूस करती है, अपने background को लेके उनका financial status है तो इन चीजों को लेके बहुत शर्मिंदगी महसूस करती है, at the same time पायल जो है वो एक secret love affair में है Krishna के साथ, Krishna यह जो male character रहेगा, वो definitely एक बहुत important part play करने वाला है, जैसे जैसे story आगे बढ़ेगी क्योंकि Krishna जो है एक बहुत ही rich background से belong करते हैं, लेकिन जिम्मेदारी उसे हमेशा वो दूर भागते हैं और किस तरह से track जो है ऐसा twist करेगा कि Krishna की जो शादी है वो बिंदिया से हो जाती है, definitely उसके बाद जो है बिंदिया और पायल में बहुत सारे differences होते हैं और eventually कैसे पायल एक grey character बन जाती है, तो definitely track तो काफी जादा interesting है, अब हम आपको यह बता दे कि बिंदिया का जो character है वो debutant Garima play कर रही है, पायल का जो character है वो अंचला गवन play कर रही है और Krishna को जो character है वो Raghav Thakur play कर रहे हैं, तो yes, ऐसा कुछ होगा Suhagan का upcoming track, आप हमें जरूर बताइए कि आपको इस track के बारे में क्या कहना है, anything positive, negative, whatever your views are, do let us know in the comment section below and for more such updates, do subscribe to Glitz Vision USA. Hi, this is Nikki Tamboli and you are watching me on Glitz Vision USA. Thank you.